जगत के पालनहार श्री हरि विष्णु की प्रिय एकादशियों में से एक षटतिला एकादशी की व्रत कथा का श्रवण करते हैं। चलिए आइए। युधिष्ठिर ने श्री कृष्ण ने पूछा, भगवान, माघ मास के कृष्ण पक्ष में कौन सी Ekadashi होती है, उसके लिए कैसी विधि है तथा उसका फल क्या है, कृपा करके ये सब बातें हमें बतलाइए। श्री भगवान बोले, नृपश्रेष्ठ, माघ मास के कृष्ण पक्ष की Ekadashi षटतिला के नाम से विख्यात है, जो सभी पापों का नाश करने वाली है। मुनि श्रेष्ठ पुलस्त्य ने इसकी जो पापहारिणी कथा दालभ्य से कही थी उसे मैं सुनाता हूँ, ध्यान से सुनो। दालभ्य ने पूछा, ब्राह्मण, मृत्यु लोक में आए हुए प्राणी प्राय पाप कर्म करते रहते हैं, उन्हें नरक में न जाना पड़े, इसके लिए कौन सा उपाय है, बताने की कृपा करें। पुलस्त्य जी बोले, महाभाग, माघ मास आने पर मनुष्य को चाहिए कि वह नहा धोकर पवित्र हो, इंद्रिय संयम रखते हुए काम, क्रोध, अहंकार, लोभ और चुगली आदि बुराइयों को त्याग दे। देवादिदेव भगवान का विश्रमण करके जल से पैर धोकर भूमि पर पड़े हुए गोबर का संग्रह करे। उसमें तिल और कपास मिलाकर 108 पिंड बनाएं। फिर माघ में जब आंध्रा या मूल नक्षत्र आए तब कृष्ण पक्ष के Ekadashi करने के लिए नियम ग्रहण करे। भाली भांति स्नान करके पवित्र हो, शुद्ध भाव से देवादिदेव श्री हरि विष्णु की पूजा करे। कोई भूल जाने पर श्री हरि कृष्ण का नामोच्चारण करे। रात को जागरण और होम करे। चंदन, अर्गजा, कपूर, नैवेद्य आदि सामग्री से शंख, चक्र तथा गदा धारण करने वाले देव देवेश्वर श्री हरि की पूजा करें। तत्पश्चात भगवान का श्रवण करें। बारंबार श्री कृष्ण के नाम का उच्चारण करते हुए कुम्हड़े, नारियल अथवा बिजोरे के फल से भगवान को विधि पूर्वक पूज कर अर्घ दें। अन्य सब सामग्रियों के अभाव में 100 सुपारियों के द्वारा भी पूजन और अर्घदान किए जा सकते हैं। अर्घदान करने का मंत्र कुछ इस प्रकार है। कृष्ण कृष्ण कृपालु सत गतीनाम गति भर्व संसारणा वनमग्ना प्रसिद्ध पुरुषोत्तम नमस्ते पुण्डरीकाक्ष नमस्ते विश्वभावनः सुब्राह्मणम नमस्तेतु। महापुरुष पूर्वज गृहाणाम मया दंतम लक्ष्मया से जगतपते। सच्चिदानंद स्वरूपा श्री कृष्ण आप बड़े दयालु हैं। हम आश्रयहीन जीवों के आप आश्रयदाता होइए। हम संसार समुद्र में डूब रहे हैं, आप हम पर प्रसन्न होइए। कमल नयन विश्वभावन सुब्रमण्यन महापुरुष सबके पूज्य आपको नमस्कार है। जगत पिते, मेरा दिया हुआ यह अर्घ आप लक्ष्मी जी के साथ स्वीकार करें। तत्पश्चात ब्राह्मण की पूजा करें। उसे जल का घड़ा, छाता, जूता और वस्त्र दान करें। दान करते समय ऐसा अवश्य कहें, इस दान के द्वारा भगवान श्री कृष्ण मुझ पर प्रसन्न हो। अपनी शक्ति के अनुसार श्रेष्ठ ब्राह्मण को काली गाय का दान करें। द्विजश्रेष्ठ विद्वान पुरुष को चाहिए कि वे तिल से भरा हुआ पात्र भी दान करे। उन तिलों के बोने पर उनके जितनी शाखाएं पैदा हो सकती है, उतने हजार वर्षों तक वह स्वर्ग में प्रतिष्ठित होता है। तिल से स्नान होम करें, तिल का उपटन लगाएं, तिल मिलाया हुआ जल पिएं, तिल का दान करें तथा तिल को भोजन में काम ले। इस प्रकार हे नृपश्रेष्ठ, छह कामों में तिल का उपयोग करके कारण यह Ekadashi षटतिला एकादशी कहलाती है, जो सब पापों को नाश करने वाली है। बोलो Ekadashi महाराज की जय।